और जनता को इसमें ना उलझा के अगर जनता को रोजगार पे बात करो, शिक्षा पे बात करो, स्वास्थ्य पे बात करो, महँगाई पे बात करो, उस पर जनता ना बात करे तो जनता को एक हर बार नया सगुफा दे दिया जाता है। जी ट्वेंटी का मतलब क्या? बीस देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष आएँगे और बीस देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष आ नहीं रहे। कई ने तो मना कर दिया। तो अगर दस आ रहे, पंद्रह आ रहे तो जी पंद्रह, जी चौदह, सोलह जो भी आ रहे हो उनका नाम रखो ना, फिर जी ट्वेंटी कहाँ से? नाम कैसे हो जाएगा?
नाम बदल देना चाहिए।
अब बदलेंगे ये नाम बदलने वाले तो ये फैक्ट्री है, बदलते नहीं है।
हम्म।
ये अभी 2019 में भारत का यही प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI जब जनता की रैलियों में खड़े होकर वोट माँगता था, वोट फॉर INDIA, तो गुलामों के लिए वोट मांग रहा था।
हम्म। हम्म।
बताए, प्रेसिडेंट ऑफ INDIA ये गुलाम है, भारत का राष्ट्रपति गुलाम है, प्रेसिडेंट ऑफ INDIA लिखा हुआ है हर जगह, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ INDIA संविधान गुलाम का है, बताओ ना। क्योंकि MODI को पता चल चुका है, आरएसएस को पता चल चुका है कि दो इस आने वाले चुनाव में भाजपा की सरकार जा रही है और MODI प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है हरेंद्र ताऊ। आप सभी जानते हैं, काफ़ी मुखर होकर बोलते हैं। अभी जो है देश में नया मुद्दा आया है, एक वन नेशन वन इलेक्शन। प्रधानमंत्री इस पर पूरा अपनी जोर दे रहे हैं, पक्ष के लोग वकायत दे रहे हैं, विपक्ष जो है इस पर विरोध जता रहे हैं। आप क्या कहेंगे?
देखिए, इसको लाने के लिए बहुत लंबी प्रक्रिया है और वो अब देश जा रहा है चुनाव के मोड़ में, तो चुनाव के समय लाना एक चुनावी सगुफा होता है।
हम्म।
अगर इनको करना था, जब इनकी 19 प्रदेशों में सरकार थी तब क्यों नहीं किया? पिछले साढ़े नौ साल से क्यों नहीं किया? अब ये हो नहीं सकता। तो ये एक सिर्फ जुमला साबित होगा प्रधानमंत्री का।
अब लाने का क्या वजह हो सकता है, इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है?
देखिए, इसको लाने के लिए एक संविधान की बहुत लंबी प्रक्रिया है। पहले देश की लगभग दो तिहाई विधानसभाओं से, दो तिहाई बहुमत से इसको पास कराना पड़ेगा, तो विधानसभाओं का सत्र आएगा, उसके बाद लोकसभा संसद का सत्र है, उसमें दो तिहाई बहुमत से दोनों सदनों में पास कराना है।
हम्म।
उसके बाद पहले विधानसभाओं में पास होगा, उसके बाद लोकसभा और राज्यसभा में पास होगा, उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाएगा, फिर इस पे कोई ना कोई विपक्ष की सरकार ऑब्जेक्शन करेगी तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाएगा। तो लटक गया ना कितनी लंबी प्रक्रिया।
हम्म।
कह रहे हैं कि पैसे और समय दोनों की बचत होगी इससे।
देखिए, पहले भी हुआ था, ये नहीं है कि ये आज ही हो रहा है।
हम्म।
देश में पहले भी कई बार, तीन चार बार एक साथ इलेक्शन हुए हैं, लेकिन उसको भंग करते हैं यही राजनेता। फिर बताइए, अगर एक देश एक इलेक्शन हो गया तो फिर MODI जी किसकी सरकार तोड़ेंगे? फिर कैसे तोड़ेंगे? फिर किसके विधायक खरीदेंगे?
तो तोड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी ना, एक की होगी फिर उन्हीं की चलेगी फिर।
क्यों, अब भी तो एक ही है। अगर वो या तो आपकी सरकार है या इसकी सरकार है या इसकी सरकार है, किसी ना किसी की तो सरकार है।
हम्म।
फिर बताओ महाराष्ट्र में क्यों तोड़ने की इन्हें जरूरत पड़ी? फिर विधायक कैसे खरीदेंगे? फिर विधायक खरीदे जाएंगे, फिर सरकारें गिराई जाएंगी, फिर उनका इलेक्शन वो टाइम खत्म हो जाएगा, अलग हो जाएगा। या बताओ कि अगर तुमने एक साल के बाद कोई सरकार तोड़ी तो चार साल तक वहां राष्ट्रपति शासन रहेगा। तो ये बड़ी जटिल समस्या है और जनता को इसमें ना उलझा के, अगर जनता को रोजगार पे बात करो, शिक्षा पे बात करो, स्वास्थ्य पे बात करो, महंगाई पे बात करो, उस पे जनता ना बात करे तो जनता को एक हर बार नया सगुफा दे दिया जाता है।
हम्म। हम्म। अब तो दिल्ली बंद होने वाली है, तीन दिनों के लिए सील होने वाली है, पूरी जनता उसमें भी खुश है, उसको कोई दिक्कत नहीं है।
देखिए, करा रहे हो जी ट्वेंटी, बुला रहे हो विदेशी मेहमानों को, और जनता से ना मिलेंगे ना जनता उन्हें देख पाएगी। जनता के टैक्स का पैसा बर्बाद करोगे।
क्या रहे सुरक्षा कारणों से ऐसी की जा रही है तो प्रधानमंत्री जो भी करेंगे हम खुश हैं।
जिसको सुरक्षा से दिक्कत है वो क्यों आ रहे फिर यहाँ? क्या करने आ रहे? कई देशों ने तो मना कर दिया, तो फिर जी ट्वेंटी कैसे कह दोगे आप?
हम्म।
जितने देश आ रहे हो उतना नाम रखो ना। जी ट्वेंटी का मतलब क्या? बीस देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष आएंगे और बीस देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष आ नहीं रहे, कई ने तो मना कर दिया। तो अगर दस आ रहे, पंद्रह आ रहे, तो जी पंद्रह, जी चौदह, सोलह जो भी आ रहे हो उनका नाम रखो ना, फिर जी ट्वेंटी कहाँ से? गलत है ना।
नहीं, नाम नाम तो वही है ना, जी ट्वेंटी नाम से हम्म।
नाम कैसे हो जाएगा? नाम कैसे हो जाएगा?
नाम बदल देना चाहिए।
अब बदलेंगे ही, ये नाम बदलने वाले तो ये फैक्ट्री है, बदलते नहीं है।
हम्म।
पर इलाहाबाद का
अब INDIA, अब INDIA का भी नाम बदलेगा, अब INDIA इंग्लिश और हिंदी दोनों में INDIA बदलकर भारत हो जाएगा।
उससे देश को क्या मिलेगा? देश की जनता को नौकरी मिलेगी?
कह रहे INDIA गुलामी का प्रतीक है, इसलिए हटा देंगे उसको।
जब भी अभी 2019 में भारत का यही प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI जब जनता की रैलियों में खड़े होकर वोट मांगता था, वोट फॉर INDIA, तो गुलामों के लिए वोट मांग रहा था?
हम्म।
बताए। प्रेसिडेंट ऑफ INDIA ये गुलाम है, भारत का राष्ट्रपति गुलाम है। प्रेसिडेंट ऑफ INDIA लिखा हुआ है हर जगह। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ INDIA, संविधान गुलाम का है। बताओ ना, तुम्हारा पासपोर्ट होगा उस पर क्या लिखा है?
तो ये कैसे बदलोगे?
विशेष सत्र बुलाई जा रही है, इसके लिए क्या कहेंगे? 18 से 22 तक के विशेष सत्र है।
भारत में कोई आपदा नहीं है, ये पता क्यों बुलाई जा रही है?
हम्म। हम्म।
क्योंकि MODI को पता चल चुका है, आरएसएस को पता चल चुका है कि दो इस आने वाले चुनाव में भाजपा की सरकार जा रही है और MODI प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। तो इसलिए पिछली बार जो सत्र बुलाया था वो नई संसद में आना चाहिए था, वो उसमें नहीं आया।
हम्म।
क्यों? क्योंकि उसमें पानी भर गया था, वो चू गई थी। तो अब जाते जाते कम से कम जो बनाई है उसमें एक बैठ के तो देख लूं।
हम्म।
तो ये MODI का एक सपना है कि जाते जाते नई संसद में सत्र कर लूं एक, इसलिए पांच दिन।
इस सत्र में महिलाओं की बात होगी, महिलाओं के आरक्षण की बात होगी।
यही तो है, चुनाव के वक्त ये सब बात करेंगे और चुनाव के बाद कौन करेगा महिलाओं की बात? कौन करेगा बताइए ना, कौन करे?
प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI और बीजेपी के लोग जो बैठेंगे वहां सत्र में, वो सभी बात करेंगे, आरक्षण देने की बात करेंगे, बिल पास करेंगे आरक्षण वाली।
आरक्षण देंगे और महिलाओं को नंगा करके उनकी प्रेयर निकलवाओगे और उस पर कुछ नहीं बोलोगे। मणिपुर याद है, हाथरस याद है, उन्नाव याद है, उत्तराखंड का अंकिता भंडारी याद है, चिन्मयानंद याद है, आसाराम याद है, राम रहीम याद है, जो बेटियों का बलात्कारी और हत्यारा, उसे कितनी बार पैरोल दे चुके हो राम रहीम को? किसने की है? ये कौन है? ये बेटियों के हैं। बेटियों की अगर सबसे बड़ी दुश्मन, महिलाओं की अगर सबसे बड़ी दुश्मन पार्टी है तो वो बीजेपी है।
मोहन भागवत कहते हैं कि अब तो चांद पर भी हिंदू राष्ट्र बनेगा ही, हिंदुस्तान में रहने वाले भारत में जितने लोग हैं वो सभी हिंदू हैं, आप माने ना माने सब हिंदू हैं।
अच्छा एक चीज तो बताओ, तुम जो कहो वो मान ले, क्योंकि ये ठेकेदार है हिंदुओं का। किसने चुना इसको हिंदुओं का ठेकेदार? किसने बनाया?
कहते हैं भारत को अब भारत बोलने की आदत डालो, अब INDIA चला जाएगा, INDIA नहीं बोलना है अब।
उसको कह दो कि तुम्हें भारत छोड़ने की आदत डाल लो, INDIA छोड़ने की आदत डाल लो, क्योंकि गुलाम से हम बात नहीं करते। हमसे बड़ा देशभक्त है आरएसएस को मालूम है तुम्हें? 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन चला था, इन्होंने अंग्रेजों के तलवे चाटे थे और इन्होंने कहा था कि इनका ये आंदोलन तोड़ दो, हम तुम्हारे साथ हैं।
सावरकर को वीर सावरकर कहा जाता है।
देखिए, गधे को तुम साबुन से नहलाओगे तो वो गधा ही रहेगा, घोड़ा नहीं बन सकता। किसने वीर दिया, किसने वीर कहा? उसे माफी वीर कहा करो। मेरे देश का एक देशभक्त बता दो जिसने अंग्रेजों से माफी मांगी हो, और जिसने भी अंग्रेजों से माफी मांगी वो गद्दार होगा? बताइए। भगत सिंह, बताइए चंद्रशेखर आज़ाद, बताइए सुभाष चंद्र बोस, बताइए अशफाकुल्ला खां, किसी ने मांगी माफ़ी? क्यों? ये देशभक्त लोग थे।
हम्म।
और जो माफ़ी मांगेगा, और एक बार नहीं, आठ आठ दस दस बार माफ़ी मांगी।
MODI भी तो देशभक्त हैं, राष्ट्रभक्त हैं MODI.
भारत के भा, कौन कह रहा? राष्ट्र को तो बेच रहा है। जो राष्ट्र को बेचता हो वो राष्ट्रभक्त हो सकता है?
कहाँ विदेशों में देश के पूरे डंका बजा, बजा दिया, भारत विश्व गुरु बन गया,
कैसे बन गया? किसने बनाया?
MODI ने बना दिया।
कहाँ कैसे बना? कलम भी तुम्हारी, अखबार भी तुम्हारा, जो चाहो लिख दो।
हम्म।
अपने मुंह मिट्ठू नहीं बनना चाहिए। विश्व गुरु बना है भारत, भुखमरी में विश्व गुरु बना है, बेरोजगारी में विश्व गुरु बना है, झूठ बोलने में विश्व गुरु बना है।
हम्म।
आपने देखा जब अभी कहाँ वहाँ कौन सा कौन से देश गया था, अभी अभी गया था ना, है?
हम्म।
चीन का प्रधानमंत्री सोफे पे बैठा है और जिसे तुम विश्वगुरु कह रहे सावधान मुद्रा में इसके सामने खड़ा है।
हम्म।
क्यों भारत की बेइज्जती करा रहे हो? हम्म? क्या उनको पता नहीं होगा? जब विदेशों में के अखबारों में छपा होगा, उन विदेशों को पता नहीं चला होगा कि भारत का पैसा लूट कर विदेशों में जाकर के और वापस ADANI की कंपनियों में आ रहा है। ये पैसा किसका है? देश का प्रधानमंत्री बताता क्यों नहीं
हम्म।
है? ADANI के जहाज में घूमता है और आज ADANI देश को लूट रहा है और MODI लुटवा रहा है। एक शब्द ADANI पर नहीं बोल सकता, एक शब्द बेटियों की इज्जत पर नहीं बोल सकता। काहे का प्रधानमंत्री है? आज तक किसी पत्रकार को कोई बाइट दी है? कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है? तो जब तुम सवालों का जवाब ही नहीं दोगे तो तुम कैसे अच्छे हो सकते हो? जनता तुमसे सवाल कर रही है और तुम भाग रहे हो। संसद में तुम सवाल नहीं दे जवाब दे सकते, बाहर तुम जवाब नहीं दे सकते, पत्रकारों को तुम जवाब नहीं दे सकते, तो तुम अच्छे प्रधानमंत्री नहीं हो सकते।
तो हरिंदर ताऊ से बात की हमने, इन्होंने तमाम सवालों के जवाब दिए, बेबाकी से सारी बातें कही। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.